Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ राजपूती पोशाक की कुर्ती की सिलाई। तो आप देख सकते हैं ये जो कुर्ती मैंने बनाई है आज इसी की सिलाई मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ। तो प्लीज़ आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और पूरी वीडियो को अच्छे से देखें ताकि आपको इसकी सिलाई अच्छे से समझ में आ सके। इस कुर्ती का मेजरमेंट है, कुर्ती की लंबाई है 26 और चेस्ट है 32। तो कुर्ती की लंबाई 26 ली है मैंने और सीना इसका 32 लिया है। इसी के हिसाब से मैंने ये कुर्ती बना के तैयार की है, तो वो मैं आपको आगे बताऊंगी। इसकी कटिंग की वीडियो मैंने पहले भी अपलोड की हुई है, तो आप वहाँ देख सकते हैं। और ये यहाँ पे सिर्फ सिलाई मैं बताने वाली हूँ। इसके कॉर्नर वगैरह आप देख सकते हैं, बहुत ही फिनिशिंग से ये तैयार की हुई है, कहीं पे भी झोल वगैरह आपको नहीं नज़र आएगा। और इसका गोल्डन कपड़ा आप गुणा भी देख सकते हैं, बहुत अच्छे से निकला हुआ है। तो इसी तरीके से अभी हम इसको बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे मगजी तैयार कर रही हूँ। मगजी की वीडियो मैंने चैनल पे अपलोड की हुई है, तो प्लीज़ आप वहाँ जाकर इसकी मगजी कैसे बनाते हैं वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने मगजी तैयार कर दी है, पर इसको फोल्डिंग में बनाना है, इसीलिए आप इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। तो ये अगर आप नए हैं सिलाई सीखते हुए तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। तो इस तरीके से आप कुर्ती को बनाने से पहले मगजी में इस तरीके से रफ़ करते जाएंगे गोल्डन कपड़े को और ऐसे फोल्ड करते हुए हम लोग सिलाई लगा देंगे। सिलाई को हम पहले बड़ी कर देंगे और थोड़े थोड़े कपड़े को हम फोल्ड करते जाएंगे और गुणे को कपड़े को भी दबाते हुए हम पूरी मगजी को इसी तरीके से तैयार कर देंगे। ये देख सकते हैं आप, मगजी मैंने तैयार कर ली है। अभी मगजी को हम कुर्ती पे अटैच करेंगे। अस्तर वाले कपड़े को और फैब्रिक का जो कपड़ा था इसको मैंने पहले कच्ची सिलाई लगा के अटैच कर लिया है। ये तरीका भी मैंने पहले बताया हुआ है, इसीलिए मैं वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए इसलिए डायरेक्ट मैंने कच्ची सिलाई कर दी है और अभी आपको सिलाई बता रही हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग आस्तीन पे गुणा लगाएंगे इस तरीके से। गोल्डन कपड़ा लगाते वक्त हम लोगों ने जो सिलाई ली थी उसके पास पास होते हुए हमें सिलाई निकालनी है और यहाँ से कट करते हैं। अभी हमें डायरेक्ट सीधी सिलाई लगानी होती है क्योंकि पहले से हमने फोल्ड कर दिया है तो हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्ट इस तरीके से अच्छे से गुणा निकल जाएगा। आप देख सकते हैं कितना फिनिशिंग से ये निकल गया है गुणा। तो दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से सिलाई कर लेंगे और जो फैब्रिक का कपड़ा एक्स्ट्रा था उसको हम निकालेंगे और छोटे-छोटे कट्स लगा देंगे। नेक का कपड़ा लगाने के लिए आप देख सकते हैं मैंने अस्तर के कपड़े को कटिंग किया है, पर ऊपर वाला फोम का कपड़ा है उसको मैंने कट नहीं किया है, तो उसको हम मगजी लगाने के बाद में ही कट करेंगे। ये आप खास ध्यान रखेंगे पोशाक बनाते वक्त।
अधिकतर बार सभी लोग क्या कर लेते हैं कि नेक के साथ में दोनों कपड़े की कटिंग कर लेते हैं। तो उसके बाद में जब हम मगजी लगाते हैं तो ऊपर वाला कपड़ा खिसक जाता है। तो इसीलिए आपको ऊपर वाला देख सकते हैं, आप फॉर्म के कपड़े को कटिंग नहीं करना है। ये मैंने दोनों साइड में आस्तीन लगा दी है। अभी हम लोग नेक पे मगजी लगाएँगे तो आप देख सकते हैं नेक के सेंटर में मैंने कट लगाया हुआ है तो वहीं से हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने फोम का कपड़ा नहीं काटा है, अस्तर के अस्तर के ऊपर मैंने सिर्फ नेक कटिंग की है। कई बार मतलब नेक के वहाँ पे डिज़ाइन भी आती है, गले की डिज़ाइन आती है, तो हमें वो कटिंग नहीं करनी होती है, पहले अच्छी तरीके से लगा देंगे, उसके बाद में हम लोग कटिंग करेंगे ताकि हमारी डिज़ाइन नहीं कटे। इसमें हम लोग मगजी के कपड़े को हल्का सा खींचते हुए लगाएंगे ताकि गला जब बने बन के तैयार हो तो उसके अंदर जोल नहीं आए। तो यहाँ पे थोड़ा सा खींचते हुए मैंने पूरे नेक को लगा दिया है और नीचे वाले को थोड़ा सा फोल्ड करने के बाद ऊपर से इसको भी फोल्ड कर देंगे। तो अभी हम फॉर्म के कपड़े को काट के अलग कर देंगे। ध्यान से आराम से सिलाई को बचाते हुए हमें कटिंग करना है। एक्स्ट्रा कपड़े को हम लोग निकाल के अलग कर देंगे और जो भी राउंड है वहाँ पे हम छोटे-छोटे से कट्स लगाएंगे ताकि गले में फिनिशिंग अच्छे से आए। ये देखिए, इस तरीके से आप सिलाई को बचाते हुए एक्स्ट्रा कपड़े को काट लें, फॉर्म के कपड़े को, और यहाँ पे छोटे-छोटे कट लगा दें। कट आप आराम से लगाएंगे, सिलाई का कपड़ा आपको बिल्कुल भी नहीं काटना है, नहीं तो वो खिसक के निकल जाएगा। तो अभी हम लोग डायरेक्ट सीधी सिलाई कर देंगे क्योंकि हमने पहले ही मगजी को फोल्ड कर दिया था, तो अभी सिलाई करने में हमें आसानी रहेगा। तो आप इस तरीके से सीधी सिलाई कर लें। दो तरीके होते हैं, तो उसमें हमें साथ साथ में ही फोल्डिंग करना होता है। ये देखिए नेक हमारा बनके तैयार हो गया है, इसको हम उल्टा निकाल के सिलाई लगा देंगे। इस तरीके से आप मगजी बना के सिलाई करेंगे तो पोशाक बनाने में और आसानी रहेगी। बाकी दूसरा तरीका भी मैंने, आप देख सकते हैं, मैंने जंपर बनाई थी तब मैंने बता रखा है। तो यहाँ पे एक एक कच्ची सिलाई लगाने के बाद में हम लोग इसका मेज़रमेंट करके देख लेंगे। हमें थर्टी टू पे कुर्ती, थर्टी वन पे हमें कुर्ती तैयार करनी है, तो फिफ्टीन एंड हाफ हमें, हाँ जब फोल्ड होता है तो फिफ्टीन एंड हाफ तैयार रखना है। ये आप देख सकते हैं अभी आर्म होल बन गए हैं, नेक बन गया। अभी ये हमें इसको उल्टा कर देंगे कुर्ती को, उसके बाद में हम लोग इस हिस्से से लगाना चालू करेंगे। और इसको शुरू करने से पहले आप एक इंच के लिए मगजी आगे छोड़ देंगे। लगाते हुए कॉर्नर में हमें कट लगाने के बाद में सिलाई लगानी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आराम से सिलाई लगाते हुए मैं थोड़ा सा आगे निकली हूँ, तो इसी तरीके से आप, आप आगे निकलेंगे और आधा इंच कपड़ा फोल्ड करके इस तरीके से सिलाई लगा देंगे।
यहाँ पे मैंने वीडियो की स्पीड बढ़ा रखी है, इसलिए आप इसको बार बार देखेंगे, आराम से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। वापस हम जब सिलाई करते हैं तो जो सिलाई हमने छोड़ी है वहीं पे हम पहले सुई को एंटर करेंगे और आगे का हिस्सा चलाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे किसी भी कपड़े को खींचना नहीं है। यहाँ पे भी आप देखना, सिलाई लगाते हुए मैं थोड़ा सा आगे निकल गई हूँ, एक इंच तक सिलाई हमें ज़्यादा करनी है। और अभी आधा इंच इस तरीके से फोल्ड करेंगे और तिरछे करते हुए हम लोग सिलाई लगा देंगे। अगर आपको समझ नहीं आए तो आप कमेंट कर लेना, मैं इसके दो या तीन मिनट के अलग से कॉर्नर बनाने वाली वीडियो अपलोड कर दूंगी। इस तरीके से हम लोग कट लगाएंगे, उसके बाद हम सिलाई करेंगे। अगर आप नए हैं तो आप धीरे धीरे से आराम से सिलाई करें। और यहाँ पे इस तरीके के कॉर्नर को भी मैं ऐसे ही तैयार कर दूँगी। लास्ट वाले कॉर्नर पे आप थोड़ा सा ठीक से देखना, क्योंकि वहाँ पे प्रॉब्लम आती है, तो आप वहाँ पे थोड़ा सा ठीक से देख लेना। ये जो बनने वाला है अभी लास्ट कॉर्नर पे जाएगा। कपड़े को हमें बिल्कुल नहीं खींचना है। ये देखिए बैक साइड में मैं वापस आ गई हूँ और यहाँ पे मेरी मगजी की सिलाई एंड होने वाली है। तो आप देख सकते हैं पहले ही मैंने एक इंच कपड़ा ज़्यादा रखा था मगजी का। अब इसके ऊपर हमें क्या करना है, देखिए आप इस तरीके से जहाँ तक गुणा है वहाँ पे हमें सुई अंदर रखनी है और मगजी को मगजी के ऊपर इस तरीके से जमा देंगे और हल्का सा तिरछा करते हुए सिलाई बाहर निकाल देंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को काट के अलग कर देंगे। अभी आप यहाँ से बैक टेक लेते हुए आराम से सिलाई लगा दें, जैसे कि नॉर्मल ड्रेस को हम सिलाई करते हैं उस तरीके से, क्योंकि मगजी वैसे ही फोल्ड हो रखी है तो इसमें आपको कुछ भी मेहनत नहीं लगी कि आप आराम से कॉर्नर पे भी बहुत आराम से आप सिलाई कर देंगे। ये देखिए कॉर्नर बहुत ही प्यारा बना है। इसी तरीके से आप भी सिलाई करें और अगर आपको कहीं पे समझ नहीं आए तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं फिर से वीडियो बना लूँगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर लेना। और आगे आप किस तरीके की सिलाई सिलाई की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर करना। ये देख सकते हैं आप नॉर्मल ड्रेस में बनते हैं उसी तरीके से पोशाक के कॉर्नर बने हैं, बाकी कई जगह बहुत झोल वगैरह हो जाता है पोशाक में। ये देखिए आप दोनों तरफ से बहुत अच्छे से ड्रेस कुर्ती बन के तैयार हो गई है। लास्ट में हम लोग नेक में धागा डाल देंगे, इसमें बड़ी सुई में धागा डाल के उल्टा करते हुए हम लोग इसमें वो कर लेंगे। और ये जो कच्ची सिलाई की है इसको एंड में हम लोग खोल देंगे। आप मेरी वीडियो देख सकते हैं मैंने इस कैसे कच्ची सिलाई करती हूँ वो मैंने आपको बताया हुआ है। तो बस कच्ची सिलाई को अभी हम खोल देंगे और आप देख सकते हैं कुर्ती पूरी बन के थर्टी वन का चेस्ट हो गया है। ये देखिए कॉर्नर बहुत ही अच्छे से कॉर्नर बन के तैयार हुए हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। तो बस आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।